तो गैज अपको पता ही होगा न्यू अपडेट बहुत जल्दा आने वाला है इस बार अपडेट में सबसे ज़्यादा चेंजेस हमें देखने को मिला है चारेक्टर स्किल में खास करके इस बार ओरियॉन का स्किल पूरी तरीके से बदलने वाला है तो आज के इस वीडियो में हमारे पुराने और और पुराने स्किल को एक साथ में रखेंगे यहांपर हमें दो मेन डिफरेंस दिखेंगा जो कि यह पुराने में लिखाए 200 EP बट न्यू में लिखाए 150 EP और हमारे न्यू और यहां लिखाए 300 HP अभी यह क्या है यह हमारे अभी के टाइम के और यहां के स्किल में है ही नहीं अभी यह 300 HP का मतलब क्या है क्या अपडेट के बाद और यहां हमें 300 HP भी देगा ना मुनना ना असली खेल कुछ अलग है जो कि आपको आगे पता लग जाएगा अभी अगर हम लोग Orion को एक बार यूज करेंगे उसके लिए हमें चाहिए होगा 200 EP उसके बिना हम लोग Orion को यूज ही नहीं कर सकते यह हमारा अभी के Orion का स्किल है बर अपडेट के बाद जो Orion आएगा उसको एक बार यूज करने के लिए हमें चाहिए 150 EP मतलब अपसे 50 EP कम बर जादा खुस मत हो जाओ आगे इसका बैंड बजने वाला है बागे सारे Orion का स्किल सेम ही होने वाला है like cooldown time and use time 3 second ही होने वाला है मतलब Orion का स्किल 3 second के लिए ही काम करेगा जैसे करता है बड़ अपडेट के बाद इसके स्किल में एक बहुत बड़ा चेंदे सोने वाला है देखो अभी तुमें भी पता है, मुझे भी पता है और हम सभी को पता है कि Orion के उपर अगर कोई गोली चलाएगा तो Orion को घंटा फरक नहीं पड़ता है इसके उपर एक भी खरोच नहीं आने वाला चाहे बंदा Orion के उपर कितना भी गोली चलाएगा और यही तो Orion का सबसे बड़ा खासियत है बड़ अपडेट के बाद वाली Orion की अगर हम लोग बात करें आप Orion बनते हो अगर कोई बंदा किसी भी गन से आपके उपर फायर करता है तो बड़ी आसानी से आपका Orion तूट जाएगा जिसके वाद आपका खेल खतम अरे मजाक नहीं कर रहा हूं मैं यहां बड़ जो Orion के स्किल में 300 HP लिखा है न उसका मतलब यह है Orion का जो गोला है अभी यह 300 damage तक ही सह सकता है उसके बाद यह तूट जाएगा ठीक वैसे जैसे क्रोनो का सिल्ड लगातार damage खाने के बाद तूट जाता है अभी Orion के साथ भी ठीक वैसा ही होने वाला है और यार मेरा यकीन मानो 300 damage बहुत कम है एक बंदा आराम से किसी भी गन से spray करके Orion को फोड सकता है और स्नाइपर की बात क्या ही करूँ यहां पर देखो स्नाइपर का एक गोली से कैसे Orion तूट गया देखो अभी के टाइम पर Orion को लेकर हाइट से कूदने पर Orion को डैमेज नहीं पड़ता है यह सब को पता है बड़कर new Orion को लेकर हाइट से कूदने पर यह तूट जाएगा चलो देख लेते हैं अभी देखो मैं advance server वे हूँ और यह ने वाला Orion है यहां से मैं Orion को लेकर नीचे कूद गया और result आपके सामने है Orion नहीं तूटा क्योंकि यह simple logic है 300 से ज्यादा damage अगर पड़ेगा तो ही जाकर Orion तूटेगा अब सभी को बताओगा Orion एनिमी का HP को खीच कर अपने अंदर डाल सकता है बड़कर new Orion यह कर सकता है वेल मैं एक बार नहीं बहुत बार देखा अपडेट के बाद वाली Orion भी HP को खीच सकता है कुछ ऐसे इसमें कोई changes नहीं है देखो यह अभी हमारे Orion के उपर तुम चाहे कितनी भी गरनेट फोड लो जब तक यह अपना skill के अंदर है इसके उपर एक भी damage नहीं पढ़ने वाला बढ़ अप new Orion की बात पूछो ही मत यहां बर देखो मेरे पास new Orion है और सामने वाला बंदा मेरे उपर गरनेट कर रहा है में Orion बनने के बाद पहला गरनेट से ही Orion बिलकुल तूट गया तुम देख सकते हो और second grenade जब भी फूटता है मेरा खेल खतम हो जाता है और मुझे नहीं लगता है अगर बंदा अलवार हो लेकर आता है तो Orion एक भी गरनेट को जहल पाएगा एक ही गरनेट से खेल खतम देखो यार साब साब बात है में तो गरेना से रिक्वेस्ट करने वाला हूँ Orion के साथ इसा मत करो यार ने तो कौन यूज करेगा यार इसको तुम्हें क्या लगता है कॉमेंट करो Orion का ये निव अबिलिटी आनी चाहिए अफर पुराने ही सहिए अगर तुम्हें अभी तक बता नहीं है कि OB44 अपडेट कब आएगा है और उसमें क्या-क्या चेंजेस होने वाला है तो क्या कर रहे हो यार लेट वाली वीडियो को देख लो न अपडेट आने के बाद इससे कौन सी क्यारेक्टर से जिनका अबिलिटी चेंज किया गया है ये जानने के लिए राइट वाली वीडियो को देख लो और में मिलता हम से किसी और एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जए जगरनाथ